Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 18th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 18 अप्रैल 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, उस लिंक सर आप लोग जाकर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे की साइड, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर कोई क्वेरीज होती हैं तो यहाँ पर आप लोग जाकर मुझसे पूछ सकते हो। ओके, नाउ यहाँ पे आता है हमारा आर्टिकल नंबर वन और काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात करी गई है व्हाइटेस्ट पेंट के बारे में। अब ये जो आर्टिकल है ये आपके एग्जाम में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर हम लोग बात करें इस पेंट से बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे। तो देखो जो इंजीनियर्स हैं यूएस के यूनिवर्सिटी के, उन्होंने इस पेंट को क्रिएट किया है। अब जो ये व्हाइटेस्ट पेंट है आप लोग देख पाओगे इसका जो कलर एकदम प्योर व्हाइट है, इससे बहुत बेनिफिट होगा। यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि अगर हम लोग ये वाले पेंट से बिल्डिंग्स के ऊपर कोट कर दें, बिल्डिंग के ऊपर ये वाला पेंट लगा दें, तो इससे क्या होगा, जो बिल्डिंग है वो काफी हद तक ठंडी रहने वाली है। इनफैक्ट जो आज के टाइम पर एयर कंडीशनर की यानी कि एसीज की जो इतनी ज्यादा यूज है उसको भी हम लोग काफी हद तक कम कर पाएंगे, ऐसा यहाँ पे दावा दिया जा रहा है। तो यहाँ पे होता क्या है, देखो ये जो व्हाइट कलर है, ठीक है, ये यहाँ पर ये नॉर्मल पेंट है और जो ये वाला एकदम व्हाइटेस्ट पेंट है ये एक नया पेंट है जिसको क्रिएट करा गया है। अब होता क्या है, देखो जो भी पेंट होता है ना वो हीट यानी सन की जो हीट है उसको एब्जॉर्ब करता है, उसके बाद उसी जगह पर वो गर्मी काफी ज्यादा बढ़ती हुई चली जाती है। नाउ यहाँ पे क्या होगा, जो बिल्कुल व्हाइट कलर होगा वो सन की हीट को रिफ्लेक्ट कर देगा। अब जब रिफ्लेक्ट कर देगा तो नीचे की जो सतह होगी वो काफी हद तक कूल डाउन रहने वाली है, जिससे बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिलेंगे। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो इसी के बारे में बताया गया है। जो एक रिसर्चर्स की टीम थी जिनके द्वारा यहाँ पे बोला गया कि देखो ये जो पेंट है इसको क्रिएट किया गया है पिछले साल अक्टूबर में, और यहाँ पे ये जो पेंट है देखो जो पहले वाला नॉर्मल पेंट हुआ करता था उसके अंदर इस्तेमाल करा जाता था कैल्शियम कार्बोनेट, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अब ये जो नया वाला पेंट बनाया गया है इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है बेरियम सल्फेट, ये बेरियम सल्फेट से बना है, आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, नाउ ये जो नया पेंट है ये ज्यादा चमकदार है, ज्यादा सफेद है अगर हम लोग बात करें एज द प्रीवियस वन, पिछले वाले से, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बना हुआ है। ओके, अब ज्यादा चमकदार है तो ज्यादा हीट को रिफ्लेक्ट कर पाएगा, यानी कि अंदर उसके गर्मी कम होगी। फिर उसके बाद क्या होगा, वो एरिया ज्यादा ठंडा रह पाएगा। तो उसमें यहाँ पर यह भी बोला जा रहा है कि इस पेंट से ज्यादा बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को एक चीज और भी दिखाई दे रही होगी, ये बोला जा रहा है कि जो नॉर्मल पेंट है अवेलेबल मार्केट के अंदर, वो जो कम से कम 80 टू 90% तक की हीट को रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन अब ये जो नया पेंट होगा, कौन सा वाला, जिसके अंदर हम लोग क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, आप लोग आप देख पाओगे बेरियम सल्फेट का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये वाला जो पेंट होगा ये 99.9% तक जो लाइट है, विजिबल लाइट, उसको रिफ्लेक्ट करेगा, जिसकी वजह से जो एरिया है वो काफी हद तक ठंडा रहने वाला है, कूल रहने वाला है। ओके, तो ये था आर्टिकल, काफी इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट आर्टिकल आते हैं आर्टिकल नंबर सेकंड की तरफ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉज कॉइन के बारे में बात करी जा रही है, ठीक है। तो ये जो आर्टिकल है ये आपके इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको मालूम होना चाहिए इकोनॉमी जो है आपके जीएस पेपर थ्री के अंदर आती है। ओके, नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें डॉज कॉइन के बारे में, और उससे पहले मैं बता दूं अगर कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हो या फिर कुछ गलती हो रही हो तो उसके लिए पहले सॉरी बोल देता हूँ, क्योंकि ये जो सेटअप है वो मैंने चेंज किया है, ठीक है। तो थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे कोशिश है, आज पहली वीडियो जा रही है इस सेटअप के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी, तो उसको मैनेज कर लेना। अगर कोई मिस्टेक होती है तो मुझे ज़रूर बता देना। ओके, क्योंकि काफ़ी नया नया सा लग रहा है और बहुत ज़्यादा हार्ड है, बहुत देर से मैं प्रैक्टिस कर रहा था, अब जाके यहाँ पर सही से मैं ये पेन टैबलेट को यूज़ कर पा रहा हूँ। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें डॉज कॉइन के बारे में, तो डॉज कॉइन क्या है? बेसिकली ये भी एक वर्चुअल करेंसी है। जैसे कि आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे जो क्रिप्टो करेंसी हम लोग बोलते हैं, ठीक है। क्रिप्टो करेंसी क्या है? बेसिकली एक डिजिटल मनी है जिसका कोई फिजिकल कॉइन नहीं है, मतलब कोई कॉइन नहीं होता, कोई बिल नहीं होता, फिजिकली, हाँ वो सॉरी आप कह सकते हो वर्चुअली, यानी डिजिटली ये जो है ट्रांजैक्ट होती रहती है। अब वो भी जो डॉज कॉइन है ये भी एक क्रिप्टो करेंसी है। नाउ अब आपको इंपॉर्टेंट चीज ये है जो कि याद रखनी है, डॉज कॉइन को स्टार्ट किया गया था साल 2013 में एज एन इंटरनेट पैरोडी। अब इंटरनेट पैरोडी क्या है मैं भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले ये जो डॉज कॉइन है वो इस तरीके से ये नजर आता है, आप लोगों को यहाँ पर देखना है। नाउ अगर हम बात करें, ये जो डॉज कॉइन है ये डॉग के ऊपर बेस्ड है बेसिकली, और इस डॉज कॉइन का हमने स्टार्ट किया था एज अ मीम। मीम तो जानते होंगे आप लोग, तो एज अ मीम की तरह स्टार्ट किया था ताकि जो क्रिप्टो करेंसी यानी कि बिटकॉइन है, बिटकॉइन का हम लोग as a fun alternative use कर सकें, ठीक है। यानी कि बिटकॉइन की मजाक बनाने के लिए एक तरीके से डॉज कॉइन को लाया गया था। हुआ क्या है कि देखो अभी पिछले हफ्ते ये देखने को मिला है कि जो डॉज कॉइन की वैल्यू है वो काफी तेजी से बढ़ चुकी है, और यहाँ पे बताया ये जा रहा है उसकी वैल्यू हो चुकी है thirty four point, sorry, thirty four billion dollars की। तो वैल्यू उसकी काफी तेजी से इंक्रीज हुई है, उसी वजह से डॉज कॉइन न्यूज के अंदर है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। नाउ ये जो डिजिटल टोकन है इसको लाया गया था साल 2013 में, ये तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि याद रखनी है। अब ये बनाई गई थी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के द्वारा, ये आपको ध्यान रखना है वो कौन सा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है।
वो है बिली मार्कस और जैक्सन पामर। ये दो पर्सन हैं जिनके द्वारा डॉज कॉइन को बनाया गया था। अब यहाँ पे डॉज कॉइन को क्यों बनाया गया था, मैंने आपको बताया, एज अ फन ऑल्टरनेटिव इस्तेमाल करने के लिए, मजाक बनाने के लिए, किसकी, बिटकॉइन की। अब एग्जैक्टली बिटकॉइन की मजाक बनाने के लिए नहीं, बिटकॉइंस में किस चीज की मजाक बनाई गई है मैं भी आपको बताऊंगा। देखो क्या है, अब जो यहाँ पे इसको इस्तेमाल किया गया, एज मैंने जैसा बताया फन के लिए इसको इस्तेमाल किया गया ताकि जो क्रिप्टो करेंसीज में हम लोग बहुत सारी फ्रॉड क्रिप्टो करेंसीज भी देख रहे थे, उन फ्रॉड क्रिप्टो करेंसीज का फन बनाने के लिए इस्तेमाल किया था, किया गया था, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। एग्जैक्टली जो रियल क्रिप्टो करेंसीज है उनके लिए नहीं, जो फ्रॉड वाली हैं उनकी मजाक बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया था। नाउ आज के टाइम पर इसकी खुद की वैल्यू काफी बढ़ गई है। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये आती है, इसका नाम क्या है, डॉज कॉइन, ठीक है। अब आपको डॉग से रिलेटेड है, आपको देखना है, डॉग से रिलेटेड है। अब वो जो डॉग है वो यहाँ पे आप देख पाओगे, वो ये वाली ब्रीड है, शिबा इनू। ये शिबा इनू एक डॉग की ब्रीड है और इसी डॉग की ब्रीड का ये नाम रखा गया है। बेसिकली मैं आपको पिक्चर दिखाऊं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, वो ये वाला डॉग है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें, जैसे कि बिटकॉइन होता है उससे काफी अलग है ये। बिटकॉइन में क्या होता है कि अगर हम लोग बात करें तो उसमें एक लिमिट है, 21 मिलियन तक यहाँ पे फिक्स कर रखा है। एक मैक्सिमम पॉसिबिलिटी क्या होगी, 21 मिलियन तक आप ट्रांजैक्शन, 21 मिलियन तक यहाँ पे कॉइन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें जो डॉज कॉइन है, उनका नंबर में कोई भी लिमिट ही नहीं है, कोई अपर लिमिट ही नहीं है, मैक्सिमम लिमिट नहीं है। और आज के टाइम पर हम लोग देखें तो 100 बिलियन से भी ज्यादा आप देख पाओगे ये एग्जिस्टेंस के अंदर है, आज के टाइम पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर कंफ्यूजन हो रहा है छोड़ो, यहाँ पे ज्यादा कंफ्यूजन नहीं पालना है। यहाँ पे जो दो तीन चीजें हैं जो कि याद रखनी है वो डॉज कॉइन के बारे में, इसको कब लाया गया था, साल 2013 में इसको लाया गया था। दो पर्सन हैं जिनको द्वारा ये बनाया गया था, दोनों के नाम मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। और उसके बाद ये किस डॉग के ऊपर बेस्ड है, वो है शिबा इनू डॉग के ऊपर बेस्ड है। ये तीन चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बात करी गई है रोपेक्स जेटी प्रोजेक्ट के बारे में। ये जो आर्टिकल है ये अगेन आपके इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसको जीएस पेपर 3 से आप लोग रिलेट कर सकते हो। जीएस पेपर 3 में एक और टॉपिक आता है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो हुआ क्या है, रोपेक्स जेटी प्रोजेक्ट जो कि ओडिशा के अंदर ये लगाया जा रहा है, तो इसको स्टार्ट कर रहे हैं, इससे बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। ये रोपेक्स क्या होता है, इस टाइप के प्रोजेक्ट यहाँ पे हम लोगों ने हाल ही में भी देखे थे और डिस्कस भी किए थे हमने डेली करंट अफेयर के वीडियो में, मैं अभी आपको बताऊंगा। तो आपको ध्यान रखना है, सबसे पहली चीज कहाँ पर है, ये ओडिशा के अंदर लगा रहे हैं। इसके अंदर जो अमाउंट है, कितना खर्चा हो रहा है, 110 करोड़, 110 करोड़ रुपए तक का यहाँ पर इसमें एक्सपेंडिचर लग रहा है। और यहाँ पे कहाँ पे कौन सी नदी के ऊपर ये प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है, वो है धामरा रिवर, ठीक है। धामरा नदी देखने को मिलेगी ओडिशा के अंदर, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। नाउ इस इमेज में आपको दो तीन चीजें अच्छे से क्लियर करनी है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये वाली जो जगह है, ठीक है, कनीनाली, ठीक है, और दूसरी जगह यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये वाली एरिया है तालाचुआ, ठीक है, और ऊपर आप लोग देख पाओगे ये वाली एरिया जो मतलब ये वाला जो एरिया है ये दो पार्ट है, एक तालाचुआ इसी में और दूसरा जो है यहाँ पर केंद्रपारा, और दूसरा वाला एरिया जो आप देख पाओगे यहाँ पर भद्रक है और कनिनली। अब यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि इन्हीं एरियाज को कनेक्ट किया गया है, इन दोनों एरियाज को बेसिकली कनेक्ट किया गया है इस प्रोजेक्ट से। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ministry of ports shipping and waterways, जिसको हम लोग MOPSW बोलते हैं, इन्होंने यहाँ पर एक अप्रूवल दिया कि ये जो प्रोजेक्ट है ये ऑल वेदर प्रोजेक्ट होना चाहिए, कोई सा भी वेदर हो ये प्रोजेक्ट लगातार चलते रहना चाहिए, ये इसका इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी बेहतर होना चाहिए। और ये जो कनेक्ट करेगा कहाँ पर, आप देख पाओगे जो भद्रक डिस्ट्रिक्ट है और तलचुआ डिस्ट्रिक्ट है। भद्रक डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है मैंने अभी आपको दिखाया था कनिनाली में, एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो बेसिकली ये, ये वाला जो एरिया है ये है भद्रक डिस्ट्रिक्ट, ये कहाँ पर है, कनिनाली में, ठीक है, और जो दूसरा एरिया है वो ये वाला। तो इन दोनों एरियाज को कनेक्ट करने की बात की गई है यहाँ पर। I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया है। नाउ अब यहाँ पर ये क्लियर तो हो गया, अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इस जो प्रोजेक्ट है इसको ओडिशा के अंदर बेसिकली लगाया गया है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो टोटल कॉस्ट है मैंने आपको बता ही दिया, 110 करोड़ रुपए का यहाँ पे खर्चा आ रहा है और काफ़ी हद तक डेवलपमेंट्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे। नाउ अब होगा क्या, देखो जो रोपेक्स है ना, इसका मतलब क्या है, अभी तक ये हम लोग वाटर वेज के थ्रू रास्ता निकालेंगे, यानी नदी में से रास्ता निकालेंगे। अगर हम लोग बात करें वही रास्ता अगर रोड्स पर से जाते हम लोग तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन अगर हम लोग नदी से जाएंगे तो उसमें कम टाइम लगेगा, लेसर टाइम लगेगा। तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे जो ये प्रोजेक्ट है ये ट्रैवल टाइम कम कर देगा पैसेंजर्स के लिए। जो पैसेंजर्स पहले उनको छः घंटे लगते थे, देखो वहाँ पे जो बराबर में है एक रोड और उस रोड पे चलने पर छः घंटे लगते थे, अब छः घंटे की बजाय अगर उस रास्ते को पानी के थ्रू निकाल दिया जाए, वहाँ पर सर्विसेज फेरी सर्विसेज दे दी जाए, ठीक है, तो क्या होगा, वहाँ पर लगेगा एक घंटा। तो काफ़ी अच्छी बात है, जहाँ छः घंटे लग रहे हैं वहाँ पानी के थ्रू निकल जाओ, वहाँ पे लगेगा एक घंटा। तो बेसिकली यहाँ पर यही सर्विस चलाई जा रही है जो कि कनेक्ट करेंगी भद्रक डिस्ट्रिक्ट को कहाँ से, केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है, ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। ये देखो ये क्या आ गया, ये हमने कल डिस्कस किया था और वो चीज़ें अभी भी यहाँ पर लिखी हुई हैं। पीपीटीज में क्या हो गया ना, इस पीपीटीज को मैं रिमूव नहीं कर पाया, ओके, तो छोड़ो इसे, ये हमारे काम का नहीं है। आगे बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल, और यहाँ पर बात करी गई है डे एन आर एल एम के बारे में। अगेन इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर 3। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे बात करी गई है सबसे पहले ये जो मिशन है उसके बारे में। अब इस मिशन की फुल फॉर्म क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihoods mission, ठीक है, इसकी ये फुल फॉर्म है। नाउ इसमें हो क्या रहा है, देखो एक तरीके से दूसरे बॉडी ने इसके साथ आप कह सकते हो जॉइंट जॉइंटली काम किया है। आप यहाँ पे आप देख पाओगे डे एनआरएलएम है, इन्होंने जॉइंटली काम किया किसके साथ, I W W A G E के द्वारा। यहाँ पे ये इसकी फुल फॉर्म क्या है, initiative for what works to advance women and girls in the economy. तो दोनों ने मिलकर काम किया है ताकि जो वेमेन्स है उनके लिए एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा पाएं, जहां पर जो वेमेन्स हैं अपनी जो भी ग्रीवेंसेस हैं, अपनी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो वहां पर पोस्ट कर पाएं, मतलब कि वो एक तरीके से प्रॉब्लम्स को बता पाएं और जल्द से जल्द फिर उन प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया जाए। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जो अटेम्प्ट है ताकि हम लोग एक ग्रेट जागरूकता फैला सकें इस जेंडर रिलेटेड इंटरवेंशंस को, और उसके थ्रू यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ये काम कर रहे हैं हम इस मिशन के अंडर में। इसका नाम क्या है मैंने अभी आप लोगों को आगे बता दिया। इसमें क्या होगा, जो 60 मिलियन वेमेन है आप कह सकते हो कहीं पे भी, तो वहां पे क्या होगा, उन लोगों को इस मिशन के अंडर में एक ऐसी चीजें प्रोवाइड करवाई जाएंगी, उनकी जो प्रॉब्लम्स है उनको रिजॉल्व करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिससे कि वेमेन को एम्पावर किया जाएगा, उनको ताकत मिलेगी और उनको ऑर्गेनाइज किया जाएगा एक सेल्फ हेल्प ग्रुप में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो आप कह सकते हो उनको हेल्प मिलने वाली है जो भी रूरल पुअर है उनको। नाउ अगर हम लोग बात करें 2016 में जो ये डे एन आर एल है, इन्होंने एक जेंडर ऑपरेशनल स्ट्रेटजी लेकर चले थे, जिसके अंदर कोशिश ये करी गई थी जो जेंडर इश्यूज हैं उनको सबसे पहले खत्म किया जाए। आज के टाइम पर जेंडर बेस्ड काफ़ी सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं। अगर हम लोग बात करें मेल और फीमेल के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है, बेसिकली उसके ऊपर बातचीत करी गई है। नाउ अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे इंस्टीट्यूशनल प्लेटफॉर्म्स बनाए गए हैं, उनको एस्टेब्लिश किया गया है, जिसमें कि जो वेमेन है वो क्या करेंगी, उन प्लेटफॉर्म्स पर जाएंगी और अपनी जितनी भी ग्रीवेंसेस हैं, अपनी जितनी भी प्रॉब्लम्स है, किस बात का दुख है, क्या कंप्लेंट है, वो सब अपने वहाँ पर उनको क्लेम कर सकेंगी और फिर जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी वहाँ पर उनकी प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग जल्द से जल्द सॉल्यूशंस लेकर आया जाएगा। बेसिकली यहाँ पर ये इस मिशन के बारे में बातचीत की जा रही है। ओके, आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया। ज़्यादा कुछ नहीं है, ज़्यादा आपको इसमें दिमाग नहीं मारना है। मिशन का मेन मकसद यह है कि ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाना जहां पर वेमेंस जो हैं उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको निपटारा करा जाए। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। ये भी काफी इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पे अगर हम बात करें, सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं आज के टाइम पे। अगर हम बात करें कोविड नाइन्टीन सबसे पॉपुलर, तो उसी की वजह से यह आर्टिकल हो चुका है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। बात करी गई है ड्यूरोकिया सीरीज के बारे में। अब ये जो ड्यूरोकिया सीरीज है, जैसे कि आप लोग देखते हो डेटॉल के बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, ठीक है, लाइफ बॉय के बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, उस तरीके से यहाँ पर ये भी, इसने भी अपने हाइजीनिक प्रोडक्ट्स को लॉन्च कर दिया है। अब ये आर्टिकल हो जाता है आपका हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, यानी कि आप बताओ, हाँ ये चीज़ आपको बतानी है, हेल्थ जो है कौन से जीएस पेपर में आता है ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखने जा रहा था, आपको बताना ही है कौन से जीएस पेपर में आता है। नाउ अगर हम लोग बात करें तो जो हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन है, ठीक है, एजुकेशन मिनिस्टर जिनका नाम आप लोगों को मालूम होगा, पोखरियाल निशंक साहब, अब यहाँ पे इन्होंने लॉन्च कर दिया है World first affordable long lasting hygiene product, जैसे कि सैनिटाइजर्स होते हैं, ठीक है, इस तरीके की चीजें तो लॉन्च करी गई हैं। और वो कौन सी सीरीज की हैं, वो है किया सीरीज की। आपको याद रखना है डुओ ड्यूरो ड्यूरो किया सीरीज की है और काफी हेल्पफुल रहने वाली हैं। और जो ये प्रोडक्ट्स हैं इनको डेवलप करा गया है आईआईटी हैदराबाद रिसर्चर्स के द्वारा, तो आपको ध्यान रखना है। और यूट्यूब पे एक चैनल भी है आईआईटी हैदराबाद करके, तो आप लोग वहां पर देख सकते हो। इसका एडवर्टीजमेंट भी कर दिया गया है, मैंने अभी वीडियो देखी थी थोड़ी देर पहले, तो काफ़ी मतलब उसके अंदर बताया गया कि जो ये प्रोडक्ट्स हैं डुआ किया सीरीज के, ड्यूरो किया सीरीज के, ये बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये जो सीरीज है, यानी कि जो प्रोडक्ट्स हैं हाइजीनिक प्रोडक्ट्स, ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग टेक्नोलॉजीज के लिए बनाए गए, मतलब कि एक तरीके से आपको लंबे समय तक ये वायरस से प्रोटेक्ट करेंगे, कोविड नाइन्टीन से लड़ने में आपकी मदद करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये अलग ही लेवल पर काम करने वाले हैं और वन एटी नाइन रुपीज़ से ये प्रोडक्ट स्टार्ट होंगे और इनकी जो एफिशिएंसी है वो होगी 99.9% तक ये कीटाणुओं को मारेंगे, ठीक है, जर्म्स को मारेंगे। अगर आपने कहीं इसको छिड़क भी दिया है तो जब तक आप उसे धोगे नहीं तब तक इसका असर रहने वाला है और जो भी जर्म्स होंगे उनको ये मारने वाले हैं, ऐसा भी यहाँ पर बताया गया है। ना उसके बाद इसके अंदर एक जो खास बात है, एक यूनिक प्रॉपर्टी है, अगर हम बात करें तो वो ये है कि देखो यहाँ पर जो इंस्टेंट किलिंग है, मतलब जो जर्म्स हैं, जैसे ही आपने, आप मान लो आपके हाथ पे जो जर्म्स हैं, ठीक है, जैसे ही आपने ये प्रोडक्ट, कोई भी सैनिटाइजर है, वो जैसे ही हाथ पे डाला, 60 सेकंड के अंदर वो सारे जर्म्स मर जाएंगे। इसके अंदर ये खास बात है, ये भी यहाँ पे बताया गया है, जो कि आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें ऐसे ही कुछ चीज़ों की। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे इसको डेवलप करा गया है आईआईटी हैदराबाद कैंपस के द्वारा और ये सारे डुआ ड्यूरोकिया प्रोडक्ट्स को टेस्ट भी कर लिया गया है, इनको सर्टिफाइड भी कर दिया गया है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पे आपको ध्यान देना है इस चीज़ के बारे में। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है काकरला सुब्बा राव जी के बारे में और जो ये आर्टिकल है ये आपके साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। दूसरा अगर हम बात करें वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वन डे एग्जाम में पूछा जाता है पर्सन इन न्यूज़ के बारे में, तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हम लोग बात कर लें काकरला सुब्बा राव जी के बारे में, तो जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, इन्होंने अपने दुख दिखाए हैं कि इनके ऊपर, क्योंकि इनकी जो है ना डेथ हो गई है, तो इनकी डेथ हो गई है उसी वजह से ये न्यूज़ के अंदर हैं। ये एक रेडियोलॉजिस्ट माने जाते थे, ठीक है, तो इनका नाम आपको ध्यान रखना है, आपके वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। मैं अगेन इस बात को बता रहा हूँ। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि vice of vice president of India ने दुख दिखाए अपने, तो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वो कौन है, आप लोग जरा नीचे कमेंट सेक्शन में नाम बताना इनका। चलो अब इनके बारे में अगर हम लोग बात करें तो जो ककरला सुब्बा राव जी हैं, इनका जन्म हुआ था 1925 में और अभी डेथ हुई है, तो उसी वजह से न्यूज़ में है। तो ये जो जन्म और डेथ है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे छोड़ दो। ये एक रेडियोलॉजिस्ट थे, ये याद रखना है आपको, जिन्होंने सर्व किया है as a first director of Nizam's Nizam's institute. देखो ये जो Nizam's institute of medical science है, कहाँ पर है, हैदराबाद के अंदर, तो उसके फर्स्ट डायरेक्टर की तौर पर इन्होंने सर्व किया है।
साथ ही साथ इन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है मेडिसिन की फील्ड में। और अगर हम लोग बात करें, इनको पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था और वो कब किया गया था? साल 2000 में। ओके, नाउ यहाँ पे आपको ये भी ध्यान देना है, ये फाउंडर भी रह चुके हैं किसके, एक तरीके से फाउंडर प्रेसिडेंट बन चुके हैं ये किसके, Telugu association of North America के। ओके, ये कुछ इंफॉर्मेशन थी इनके बारे में। नाउ आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट आर्टिकल की तरफ। अगेन एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। बात करी गई है एनजीटी के बारे में, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। या आप लोग अक्सर में द हिंदू में बहुत सारे इस, इसका चर्चा देखते होंगे और द हिंदू में मैंने इसके बारे में काफ़ी बार डिस्कस किया है। देखो राइटिंग बहुत बुरी आ रही है क्योंकि अभी जो है पेन हाथ में सेट नहीं हो पाया है, तो धीरे धीरे ये सेट हो जाएगा, अभी बहुत स्लिप हो रहा है, ठीक है, तो धीरे धीरे जो है यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी में बढ़ाता रहूँगा। ओके, नाउ ये जो आर्टिकल है आपके एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है एनजीटी, इन्होंने बना ली है एक आठ मेंबर का नेशनल टास्क फोर्स, जिसको हम लोग बोलेंगे एनटीएफ। तो ये एनटीएफ बना लिया गया है इस बॉडी के द्वारा। अब ये जो एनटीएफ होगा इसके अंदर जो भी मेंबर्स होंगे, मैंने अभी आपको बताया, इसके अंदर आप लोगों को आठ मेंबर्स देखने को मिलेंगे और वो आठ मेंबर मिलकर काम ये करेंगे कि जो आज के टाइम पर एयर पोल्यूशन है उसको किस तरीके से हम लोग कॉम्बैट कर सकते हैं, उससे किस तरीके से लड़ सकते हैं, और साथ ही साथ आज के टाइम पर जो हमारी एयर क्वालिटी है उसको हम लोग किस तरीके से इम्प्रूव कर पाएंगे, इन सब बातों के ऊपर यहाँ पे ये काम करेगी ये बॉडी। अब अगर हम लोग बात करें ये जो नेशनल, अभी हम लोगों ने बात किया कौन सा, अच्छा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल अलग है, ये एनजीटी ने ही ये बॉडी बनाई है एनटीएफ, नेशनल टास्क फोर्स। अब जो ये नेशनल टास्क फोर्स है इसके अंदर सीनियर ऑफिशियल्स देखने को मिलेंगे। मैंने अभी आपको बताया कितने मेंबर्स होंगे इसके अंदर, आठ मेंबर्स होंगे। तो किस किस कहाँ कहाँ से देखने को मिलेंगे, सबसे पहले आप लोग देख पाओगे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट से होंगे, ठीक है, ministry of environment, forest, climate change, ministries of housing and urban affairs, petroleum, transport, power, agriculture, health, central pollution and control board. तो यहाँ सभी जगह से जो मेंबर्स निकलने वाले हैं और यहाँ पर ये बॉडी बनाएंगे ताकि जो आज के टाइम पर एयर पॉल्यूशन है, वायु प्रदूषण है, उसको हम लोग कंट्रोल कर पाएँ। नाउ जो ये एनटीएफ है, आप कह सकते हो ये may also monitor enforcement of laid down air quality standards. वही सिंपल सी बात जैसे कि मैंने आपको बताया, एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को चेक भी किया जाएगा और साथ ही साथ जहां पर पुअर एयर क्वालिटी होगी वहां पर आइडेंटिफाई किया जाएगा वो कौन कौन से एरियाज हैं और फिर उन एरियाज के ऊपर काम किया जाएगा, वर्क किया जाएगा। नाउ अब अगर हम लोग बात करें जो चीफ सेक्रेटरी देखने को मिलेंगे हमारे राज्यों के और जो यूनियन टेरिटरीज के जो, जो भी चीफ सेक्रेटरीज हैं वो सब काम करेंगे ए, एक तरीके से जो भी प्रोग्रेस है, यानी ये जो बॉडी है एनटीएफ नेशनल टास्क फोर्स, इसने कितना काम किया है, कितने प्रोग्रेसिव वे में चल रही है, ये सब चीज़ों को देखा जाएगा। ठीक है, काम अच्छे से चल रहा है नहीं चल रहा है, जो एक्शन प्लान्स हैं वो सारे अच्छी तरीके से एग्जीक्यूट कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, उन सबको भी मॉनिटर किया जाएगा। ओके, तो ये था आर्टिकल, आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया, तो आपको ध्यान रखना है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं और बता दूं, जो ये एनजीटी है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है, ये क्या किस चीज़ के काम करती है? एनवायरनमेंट जो पॉल्यूशंस होते हैं उनसे लड़ने के लिए काम करती है। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें एनजीटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो ध्यान रखना इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली के अंदर, ठीक है। ओके, नाउ अब ये सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स खत्म हो गए हैं और वीडियो भी लंबा हुआ है। आई होप आप लोगों को थोड़ा सा डिटेल में चीज़ें मिली होंगी और ये जो सारे आ, हमने अभी डिस्कस किए आर्टिकल्स, ये आपके सभी आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो आर्टिकल्स हैं आपके यूपीएससी एग्जाम हो, चाहे वो वनडे एग्जाम हो, एसएससी हो, ठीक है, पीसीएस हो, कोई भी एग्जाम हो, वो सब यहाँ पर सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सभी एग्जाम्स के ऊपर जोर दिया है। देखो डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर से जो है इन आर्टिकल्स को कवर किया गया है। तो इसके साथ करते हैं हम लोग इस लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को मज़ा भी आया होगा और ख़त्म करते हैं वीडियो को। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.